नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज हम इस वीडियो में नंबर सिस्टम के ऊपर कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। लास्ट वीडियो में हमने देखा नंबर्स के ऊपर कि नंबर्स क्या होते हैं, उसमें कितने पार्ट थे, integer, fraction, real number, prime, co prime, composite number, ये सारी चीज़ें, rational number, irrational number, non terminating, terminating, non terminating decimals के बारे में हमने जाना। काफ़ी चीज़ें थी उस वीडियो में, तो आप देख सकते हो, उसके बेसिस पे ही ये क्वेश्चन है। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। हमने ये दोनों स्टेटमेंट पढ़नी है और बताना है कि इनमें से दोनों ठीक है या कौन सी गलत है। Of two consecutive integer one is even. सब मैंने आपको बताया था इंटीजर कौन से होते हैं, positive integer, negative integer. Zero से जो पॉजिटिव साइड में एक दो तीन चार पाँच छः जितने भी हमारे नंबर आगे कंटिन्यू तक जाएंगे ये हमारे पॉजिटिव इंटीजर, और माइनस की तरफ जाएंगे minus one minus two minus three, ये हमारे नेगेटिव इंटीजर होते हैं। जीरो ना तो पॉजिटिव होता है और ना ही वो नेगेटिव होता है। अच्छा जी, अब इसने बोला टू कंजिक्यूटिव इंटीजर हैं, कंजिक्यूटिव इंटीजर बोले तो ग्यारह और बारह, चौदह और पंद्रह, ये हमारे कंजिक्यूटिव इंटीजर हो गए। इसमें से वन इज इवन, बिल्कुल वन एक जो इंटीजर है वो इवन हो सकता है, बिल्कुल ठीक है हमारा ये, है ना, ऐसे ही ना। अब सोलह से सत्रह, भाई कंजिक्यूटिव इंटीजर क्या होंगे, अठारह से उन्नीस, एक ओड मिलेगा एक इवन मिलेगा, तो एक इवन हो सकता है, बिल्कुल ठीक है। उसके बाद है स्क्वायर ऑफ an odd integer is of the form of eight n plus one की फॉर्म में हो सकता है। क्या है, square of an odd integer. अब भैया square of odd integer, square क्या होता है, देखो ओड इंटीजर क्या होता है, किस फॉर्म में होता है, टू के प्लस में वन। अब के की जगह पे आप कुछ भी रखो, वन रखो, टू रखो, थ्री रखो, जो रिजल्ट आएगा वो हमारा आएगा ओड इंटीजर। इसका इसने बोला स्क्वायर करना है, स्क्वायर कर दिया, इसको ए प्लस बी का स्क्वायर खोल दो भैया, टू के प्लस में बी का स्क्वायर वन का स्क्वायर वन प्लस में टू ए बी फोर के, तो ये हो जाएगा, इसका स्क्वायर था ना तो स्क्वायर हो जाएगा, तो फोर के प्लस में फोर के इसका स्क्वायर हो जाएगा भैया प्लस में वन। अब इसको सोल्व कर लो, फोर के कॉमन निकाल लो, के प्लस में वन, राइट, ये हो गया फोर के गुना में के प्लस में वन, ठीक है। अब ये फॉर्म क्या होती है, ये क्या है, ये दो लगातार नंबर हैं के और के प्लस में वन, और इनका प्रोडक्ट इवन आता है। और मैंने आपको बताया था कि इवन नंबर जो होते हैं उनका क्या फॉर्म होती है, इवन नंबर के प्रोडक्ट की, इवन नंबर की क्या फॉर्म होती है, टू एन। एन की जगह पे आप ओड नंबर पुट करो, इवन पुट करो, रिजल्ट क्या आएगा, इवन आएगा। दो लगातार नंबर का प्रोडक्ट क्या आएगा, रिजल्ट क्या आएगा, इवन आएगा। तो इवन आएगा तो उसकी जगह पे हम टू एन लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। फोर प्लस में फोर गुना में four into two n plus में वन, ये वन है ना, ठीक है, तो ये हो गया एट एन प्लस में वन, तो रिजल्ट हमारा प्रूफ हो गया बिल्कुल।
Square of an odd integer, ये हमारा ऑड इंटीजर हो गया, ऑड की फॉर्म में, ऑड नंबर की फॉर्म में हो गया, is of the form of eight n plus में वन, बिल्कुल इस फॉर्म में आ रहा है, तो ये हमारा ठीक हो जाएगा। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है, if n square is perfect cube then which of the following statement is always true. ये बोल रहा है कि एन स्क्वायर अगर परफेक्ट क्यूब है, अब परफेक्ट क्यूब की कहानी सुन लो भैया, if n square is perfect cube, इसने बोला है कि एन स्क्वायर अगर परफेक्ट क्यूब है then which of the following statement is always true, तो कौन सी स्टेटमेंट हमारी सही है। तो सबसे पहले आती है परफेक्ट स्क्वायर नंबर, है ना, नंबर क्या होगा भैया, एन स्क्वायर की फॉर्म में होगा, ठीक है जी। फॉर एग्जाम्पल बारह का स्क्वायर one forty four, one forty four आ जाए, बिल्कुल जी। उसके बाद ये जो परफेक्ट स्क्वायर है ये पावर के फॉर्म में भी हो सकता है, ब्रेक करके लिखना। फॉर एग्जांपल 71 की पावर 14, अब आप इसको पावर की फॉर्म में, इवन पावर की फॉर्म में ब्रेक कर सकते हो। 71 इसको हम लिख सकते हैं 71 की पावर 7 और इसको भी इसकी पावर 2, तो ये हो गया सेवन इंटू टू फोर्टीन। तो बात तो वही सेम है। 89 की पावर नाइन्टी टू, अब आप इसको स्क्वायर की फॉर्म में लिख सकते हो, पावर को स्क्वायर की फॉर्म में लिख सकते हो बिल्कुल। 89 की पावर, इसको 2 से डिवाइड कर दो 4, और ये 89 की पावर 46 और की पावर 2, तो ये भी हमारा क्या है, परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। उसके बाद बात आती है परफेक्ट क्यूब की। परफेक्ट क्यूब ये होगा n की पावर 3 की फॉर्म में। फॉर एग्जांपल 8, 8 को हम किस फॉर्म में लिख सकते हैं, 2 की पावर 3। फॉर एग्जांपल 17 की पावर 72, इसको आप परफेक्ट क्यूब की फॉर्म में लिख सकते हो। 17 को, इसको 72 को 3 से डिवाइड करके देखो क्या ये कम्प्लीटली पावर डिवाइड हो रही है, तो हम इसको परफेक्ट क्यूब की फॉर्म में लिख सकते हैं। 17 की पावर 24, तीन दूनी छः, तीन चौक बारह, और इसकी पावर हो जाएगी 3, तो ये हो गया 17 की पावर 24 और इसकी पावर पूरे की कितनी 3, तो ये हमारा हो गया परफेक्ट क्यूब की फॉर्म में। सिंपल सी बात यह है कि जो पावर है वो 3 का मल्टीपल होना चाहिए, तो वो संख्या हमारी परफेक्ट क्यूब होगी। तो ये बातें तो होगी परफेक्ट स्क्वायर और परफेक्ट क्यूब की। क्या कोई संख्या हमारी परफेक्ट स्क्वायर भी as well as perfect cube भी हो सकती है? तो भैया होने के लिए जो कंडीशन है वो ये होगी कि उसकी पावर में वो जो पावर है वो 2 का भी मल्टीपल होगी और 3 का भी मल्टीपल होगी। फॉर एग्जाम्पल कैसे, 1 की पावर 2 और 1 की पावर 3, वो तो एक ही बात होगी, उसमें तो कुछ चीज़ नहीं। फॉर दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल के लिए 64। अब 64 का हम परफेक्ट स्क्वायर करें तो बनेगा 8 का स्क्वायर क्या होगा, 8 का स्क्वायर 64। और क्या 64 को हम परफेक्ट क्यूब की फॉर्म में लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं, 4 की पावर 3, तो ये भी 4 की पावर 3 क्या होता है, 64 होता है। तो कहने की बात ये है कि 64 को आप परफेक्ट स्क्वायर और परफेक्ट क्यूब दोनों की फॉर्म में लिख सकते हो। तो ऐसे काफ़ी नंबर होते हैं जिनका परफेक्ट स्क्वायर भी बनता है, परफेक्ट क्यूब भी बनता है। और क्वेश्चन में हमसे ये पूछा गया है कि if n square is perfect cube, तो एन स्क्वायर ना N square is perfect cube, right. तो यहाँ पे 64 है, 64 एक नंबर है, इसका परफेक्ट स्क्वायर क्या होगा, 8 का स्क्वायर। और इसने बोला है कि एन स्क्वायर, ये जो एन स्क्वायर है ये क्या परफेक्ट क्यूब है, तो एन क्या है हमारा, क्या एन जो है वो हमारा परफेक्ट क्यूब बन रहा है। अब यहाँ पे ऑप्शन में देखो n is odd number, n is even number, कुछ भी हो सकता है, ओड भी हो सकता है, इवन भी हो सकता है। N cube is perfect square, तो एन क्यूब क्या परफेक्ट स्क्वायर बनेगा, ज़रूरी नहीं है, क्या पता ना भी बने। लेकिन n is perfect cube, यहाँ पे आप देखो n is perfect cube बन रहा है, ये हमारा n है, एन स्क्वायर नहीं, एन स्क्वायर तो ये पूरा है, इसमें जो n है क्या वो परफेक्ट क्यूब बन रहा है, तो बिल्कुल बन रहा है, 2 की पावर 3। तो यहाँ पे जो कंडीशन हमारी फुलफिल हो रही है 64, इसका जो स्क्वायर होगा वो होगा हमारा एन स्क्वायर कितना होगा, 8 की पावर 2। 64 जो नंबर है इसका परफेक्ट स्क्वायर हो गया 8 की पावर 2, और जो इसमें नंबर एन है ये क्या हो गया, इसका भी क्यूब बन रहा है 2 की पावर 3। तो जो हमारी कंडीशन है वो फुलफिल हो रही है डी ऑप्शन से, n is perfect cube, n बिल्कुल एक परफेक्ट क्यूब है। उसके बाद ये क्वेश्चन है, which one of the following rational number has non terminating and repeating decimal. मैंने आपको बताया था रेशनल नंबर कौन से होते हैं, इरेशनल नंबर कौन से होते हैं। रेशनल नंबर होते हैं पी बाई क्यू की फॉर्म में, where q is not is equal to zero, और इरेशनल नंबर होते हैं जो क्या है पी बाई क्यू की फॉर्म में नहीं होते हैं, वो हमारे होते हैं इरेशनल नंबर। अब यहाँ पे ये बात होगी, लेकिन इसमें इस लेकिन इस क्वेश्चन में ये पूछा है कि इनमें से, इन ऑप्शन में से कौन सा रेशनल नंबर नॉन टर्मिनेटिंग और रिपीटिंग डेसिमल है। नॉन टर्मिनेटिंग कौन सा होता है, वो नंबर होता है जो डेसिमल में, डेसिमल के बाद कुछ पॉइंट पे जाके रुक जाए, वो तो होते हैं हमारे टर्मिनेटिंग। और नॉन टर्मिनेटिंग होते हैं जो दशमलव के बाद, पॉइंट के बाद आगे कंटिन्यू तक वो चलते ही रहें, वो कहीं पे जाके रुके ना, पूरे पूरे भाग ना जाएं, वो हमारे होते हैं नॉन टर्मिनेटिंग। और रिपीटिंग डेसिमल में ये होता है कि अगर वो भाग जा रहे हैं तो एक ही डिजिट से वो रिपीट कर रहे हैं पॉइंट के बाद, छः पे छः पे छः पे पाँच पे पाँच पे, वो हमारे होते हैं रिपीटिंग डेसिमल। और यहाँ पे जो चार ऑप्शन दे रखे हैं इसमें से बताना रेशनल नंबर कौन सा हमारा ऑप्शन रेशनल नंबर है, नॉन टर्मिनेटिंग और रिपीटिंग डेसिमल है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ हमें और जाननी पड़ेगी, रेशनल नंबर और नॉन टर्मिनेटिंग और रिपीटिंग डेसिमल्स को यहाँ पे अप्लाई करने से पहले हमें एक चीज़ यहाँ पे ये जान लेनी चाहिए कि कोई भी नेचुरल नंबर हो उसको हम 2 या 5 या इनके मल्टीपल से डिवाइड करते हैं तो जो रिजल्ट आता है वो आता है टर्मिनेटिंग डेसिमल आएगा। कहने की बात यह है कि वो एक पॉइंट के बाद एक या दो डिजिट पे जा, एक या दो डिजिट पे जाके एंड हो जाएगा। तो हमें इन्हीं ऑप्शन में यही देखना है कि कौन सा जो हमारा नंबर है वो 2 और 5 का मल्टीपल, 2 और 5 का मल्टीपल है या फिर उनमें 2 और 5 आ रहा है। सिंपल सी डेफिनेशन ये है कि ऐसा कोई भी नंबर जो 2 और 5 से बने हो भाई कोई भी ऐसे नंबर जो दो और पाँच से मिलके बने हो, उनका मल्टीपल हो, उनसे बने हो, तो वो सभी नंबर किसी भी नेचुरल नंबर से भाग देने पर, उन नंबर्स को किसी भी नेचुरल नंबर से भाग देने पर जो रिजल्ट आएगा वो टर्मिनेटिंग नंबर ही आएगा। फॉर एग्जाम्पल 50, अब 50 क्या है भैया, दो और पाँच से बना है, टू इंटू फाइव का स्क्वायर है ना। तो इसमें क्या है, इस नंबर को आप किसी भी नेचुरल नंबर से डिवाइड करोगे तो रिजल्ट आएगा वो टर्मिनेटिंग नंबर आएगा। फॉर एग्जांपल 1600, जैसे यहाँ ऑप्शन में दे रखा है। अब 1600 क्या है, 16 इंटू में 100, राइट, और 16 में क्या है, दो आठ दूनी सोलह, राइट, दो और पाँच का यूज हो रहा है, कहने की बात यह है। तो किसी भी नेचुरल नंबर को 16 से भाग देंगे, किसी भी नेचुरल नंबर को 1600 से भाग देंगे, अभी 1600 को आप किसी भी नेचुरल नंबर से भाग दोगे तो जो रिजल्ट आएगा वो टर्मिनेटिंग नंबर ही आएगा। बट कंडीशन ये है कि जिसको हम भाग दे रहे हैं 1600 से, तो वो नंबर हमारा जो नेचुरल नंबर है वो 1600 का मल्टीपल ना हो। अब मान लो आप यहाँ पे 1600 को 6400 से डिवाइड करोगे तो ये तो कम्प्लीटली भाग चला जाएगा ना, लेकिन कंडीशन ये है कि वो 1600 का मल्टीपल नहीं होना चाहिए, समझ रहे हो, 1600 का मल्टीपल नहीं होना चाहिए और कोई भी नंबर हो सकता है। तो और किसी भी नंबर को हम अगर 1600 से डिवाइड करेंगे तो जो रिजल्ट आएगा वो टर्मिनेटिंग नंबर आएगा। सिंपल सी बात है ये। और अगर नेचुरल नंबर को हम दो और पाँच के अलावा, दो और पाँच के अलावा किसी भी नंबर से डिवाइड करेंगे, अगर नेचुरल नंबर में, नेचुरल नंबर को हम डिवाइड कर रहे हैं किसी और नंबर से और उसमें दो और पाँच के अलावा कोई और नंबर है तो जो रिजल्ट आएगा वो आएगा non terminating but repeating decimal ही होगा। नॉन टर्मिनेटिंग और रिपीटिंग डेसिमल कैसे? फॉर एग्जांपल 19 को आप 6 से डिवाइड करो तो इस 6 में क्या है, दो तीन छः, दो तो आ रहा है लेकिन यहाँ पे तीन भी तो है ना। अगर यहाँ पे पाँच होता जब तो समझ में आती बात कि भैया टर्मिनेटिंग रिजल्ट आएगा, लेकिन यहाँ पे थ्री है। कहने की बात यह है कि अगर दो और पाँच के अलावा कोई भी और नंबर है और वो नंबर उस संख्या में आ रहा है तो उसको हम अगर नेचुरल नंबर से डिवाइड करेंगे तो रिजल्ट जो आएगा वो आएगा नॉन टर्मिनेटिंग नंबर। और एक इसको आप डिवाइड करके देख लो ना, 19 को छः से डिवाइड करेंगे तो ये जाएगा छः तीन अठारह पॉइंट बच गया एक, वन पे जाएगा, फिर ये जाएगा सिक्स पे, सिक्स पे आगे, सिक्स पे, सिक्स पे आगे, ये कंटिन्यू ऐसे चलता रहेगा। तो ये हमारा नॉन टर्मिनेटिंग और रिपीटिंग डेसिमल हो गया। फॉर एग्जांपल फाइव को ही करके देख लेते हैं, फाइव को थ्री से एक पॉइंट लग गया, दो छिक्के अठारह, फिर दो बच जाएगा, छिक्के अठारह, छिक्के अठारह, छिक्के अठारह, तो ये कितना हो गया वन पॉइंट सिक्स सिक्स सिक्स, आगे ये कंटिन्यू चलता रहेगा। तो, तो यहाँ पे बात ये है कि अगर हम नेचुरल नंबर को दो और पाँच के अलावा किसी नंबर से डिवाइड करते हैं तो जो रिजल्ट आएगा वो नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग डेसिमल आएगा। सिंपल सी बात ये है। अभी हमें ऑप्शन में देख लेना है कि जो हमारा ये सोलह सौ हो गया, आठ हो गया, पचास हो गया, छः हो गया, ये हमारे कैसे नंबर हैं। इनमें दो और पाँच के अलावा अगर कुछ और है तो फिर वो रिजल्ट जो आएगा इसमें वो होगा हमारा नॉन टर्मिनेटिंग। अब 1600, अब ऑप्शन ए है, ऑप्शन ए में 1600 है, 1600 में क्या है, दो और पाँच का यूज हुआ है, राइट। और हम इसको अगर इससे डिवाइड करेंगे तो जो रिजल्ट आएगा वो क्या आएगा, वो टर्मिनेटिंग आएगा, जो मैंने आपको स्टार्टिंग बताया। उसके बाद बी ऑप्शन है, बी ऑप्शन में आप देखो एट है, एट में क्या यूज हुआ है, दो, दो यूज हुआ ना, चार दूनी आठ। और हम इसको अगर डिवाइड करेंगे ट्वेंटी थ्री को डिवाइड करेंगे आठ से तो जो रिजल्ट आएगा वो टर्मिनेटिंग ही आएगा, ठीक है, क्योंकि दो का यूज हुआ है। अब पैंतीस को पचास से डिवाइड करेंगे तो पचास में क्या है, फाइव इंटू में टेन, और टू क्या है, टेन क्या है, टू इंटू में फाइव। कहने की बात यह है कि पाँच और दो का यूज हुआ है, तो इसको हम इस तो पैंतीस को अगर हम पचास से डिवाइड करेंगे तो रिजल्ट जो आएगा वो आएगा टर्मिनेटिंग में, टर्मिनेटिंग डेसिमल में। लेकिन यहाँ पे आप देखो डी ऑप्शन में छः है, छः को सत्रह को छः से डिवाइड करेंगे तो भैया जो रिजल्ट आएगा वो नॉन टर्मिनेटिंग और रिपीटिंग डेसिमल आएगा, क्योंकि छः में क्या यूज़ हुआ है, दो और तीन, मतलब तीन यूज़ हुआ है, इसीलिए मतलब दो और पाँच के अलावा कोई और नंबर यूज़ होता है तो रिजल्ट क्या आता है, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग डेसिमल आता है। तो ये हमारा टिक सही हो जाएगा, डी ऑप्शन हमारा सही है। Which one of the following rational number, rational number है बिल्कुल पी बाई क्यू की फॉर्म में है, where Q is not is equal to zero, और नॉन टर्मिनेटिंग है बिल्कुल, इसमें दो तीन का यूज हो रहा है तो जो रिजल्ट आएगा वो नॉन टर्मिनेटिंग आएगा और रिपीटिंग डेसिमल में, बिल्कुल रिपीटिंग डेसिमल में भी आएगा, तो ये हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा। उसके बाद है fourth question, consider the following statement in respect of two integer p and q both more than one which are relatively prime. तो इसमें हमें बताना है कौन से जो, जो पी और क्यू नंबर है वो रिलेटिवली प्राइम है, कौन से नंबर है। देखो इसमें कंडीशन बता रखी है भाई, बोथ पी और कंडीशन ये भी है कि बोथ जो पी और क्यू है वो एक से ज़्यादा हैं, बोथ पी और क्यू में भी प्राइम। तो प्राइम नंबर कौन से होते हैं, जिनके दो फैक्टर होते हैं, ठीक है, तो वो हमारे होते हैं प्राइम नंबर। तो पी और क्यू भैया उनके दो फैक्टर हो सकते हैं, कोई भी नंबर हो सकते हैं, तो बिल्कुल दो पी और क्यू प्राइम नंबर हो सकते हैं। बोथ पी और क्यू भाई एक से ज़्यादा ही होंगे ना, मैं मान लो भाई मान लो दो हो सकता है, तीन हो सकता है, पाँच हो सकता है, कोई भी हो सकता है, जो प्राइम नंबर हो जिसके दो फैक्टर हो। अब दो के भी प्राइम, दो के भी दो फैक्टर होते हैं, एक और दो, तीन के भी दो फैक्टर होते हैं, एक और तीन, दो तो कोई फैक्टर नहीं होता, तो ऐसे प्राइम नंबर हो सकता है पी और क्यू, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद है बोथ पी और क्यू में भी कंपोजिट नंबर। अब कंपोजिट नंबर कौन से होते हैं भैया, जिनके तीन फैक्टर होते हैं। भाई जो नंबर, जिस नंबर के तीन फैक्टर हों वो हमारा क्या होगा, कंपोजिट नंबर होगा। तो बिल्कुल पी और क्यू हमारे कंपोजिट हो सकते हैं, कंपोजिट नंबर हो सकते हैं और वो रिलेटिवली प्राइम भी हो सकते हैं। उसके बाद अब one of the one of P and Q may be prime and the other composite, बिल्कुल हो सकता है भाई, एक हो सकता है हमारा प्राइम, एक हो सकता है composite number. For example P हमारा टू हो गया और क्यू हमारा हो गया सिक्स।
तो यहाँ पे पी के जो है दो फैक्टर हो जाएंगे, एक और दो, और इसके हो जाएंगे वन टू और थ्री और इवन सिक्स। लेकिन यहाँ पे सिक्स जो है वो हमारा कंपोजिट नंबर नहीं हुआ क्योंकि इसके चार फैक्टर हो गए। और एक और एग्जांपल ले लेते हैं, नाइन ले लेते हैं, नाइन। तो नाइन के देखते हैं तीन फैक्टर, बिल्कुल वन थ्री और नाइन, इसके तीन फैक्टर हो गए, तो नाइन हमारा कंपोजिट नंबर है। तो पी और क्यू कहने की बात यह है कि कंपोजिट नंबर भी हो सकता है एक, और इसमें से एक प्राइम नंबर भी हो सकता है। ऊपर वाली जो सेकंड कंडीशन थी इसमें बोला पी और क्यू में भी कंपोजिट नंबर, कंपोजिट नंबर मतलब कि तीन फैक्टर, तीन फैक्टर के लिए भैया अप्लाई कर दो आप, तीन हो गया, पाँच हो गया, सात हो गया, नौ हो गया, ग्यारह हो गया। अब इसमें देखो पी और क्यू में भी कंपोजिट नंबर हो सकते हैं, कंपोजिट नंबर जिनके तीन फैक्टर हों, तीन फैक्टर और किसके हो सकते हैं, ग्यारह, ग्यारह के भी दो फैक्टर हैं, बारह, बारह के भी ज़्यादा हो जाएंगे, तेरह, पंद्रह के देखते हैं, एक, पाँच और पंद्रह, हाँ पंद्रह, फिफ्टीन और हमारा नाइन, ये दोनों क्या कंपोजिट पी और क्यू हो सकते हैं और ये कंपोजिट नंबर हैं और बोथ मोर देन वन है। तो कहने की बात ये तीनों कंडीशन फुलफिल हो रही हैं, ठीक है। N is smallest three digit prime number, smallest three digit prime number कौन सा होगा? हंड्रेड तो भैया प्राइम नंबर नहीं होगा, इसके दो फैक्टर नहीं है। उसके बाद एक सौ एक पे आ जाओ, एक सौ एक के दो, क्या एक सौ एक प्राइम नंबर है? बिल्कुल एक सौ एक प्राइम नंबर है, एक, और एक सौ एक का कोई और फैक्टर तो होता ही नहीं है, एक खुद एक सौ एक ही एक सौ एक से डिवाइड जाएगा और एक सौ एक एक से डिवाइड जाएगा, और तो बीच में किसी से भी डिवाइड नहीं होता, तो ये इसके सिर्फ दो ही फैक्टर हैं, ये प्राइम नंबर है। When n is divide by thirteen, और n हमारा एक सौ एक को अगर हम थर्टीन से डिवाइड करते हैं then what will be the remainder, तो रिमाइंडर क्या आएगा बस यही बताना है। तो भैया एक सौ एक को आप डिवाइड कर दो तेरह से ही, तेरह साते इक्यानवे, बच गया कितना रिमाइंडर दस, सात पे जाएगा, तो दस हमारा आंसर हो जाएगा। तो आज इसी वीडियो में हम इतने ही क्वेश्चन करते हैं। Thank you for watching this video. Video आपको ठीक लगी तो लाइक करना, चैनल पे नए हो तो गाइज सब्सक्राइब करना।